तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है ना, उसका पार्ट 15 है, जिसमें हम लोग चैप्टर नंबर 15 के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करने वाले हैं। ठीक, तो हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप लोग को ध्यान से देखना है, समझ कर सबसे पहले आप लोग अपने हिसाब से आंसर दीजिएगा, फिर आप लोग मेरे आंसर से मिला लीजिएगा कि आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए हैं, और लास्ट में आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग का कितना स्कोर आया है, यानी कि आप लोग अपने हिसाब से कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए हैं। ठीक, तो चलिए, और उसके बाद से आंसर मैं आप लोग को बताऊंगी, तो हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आप लोग को सही आंसर याद करते चलना है उसी के साथ। ठीक, तो चलिए।
हाँ, तो यहाँ से आप लोग का सवाल स्टार्ट हो रहा है और देखिए चैप्टर का नाम ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ है बरक़ कलीसा, जो कि ये क्या है, नज़्म है, कविता है। तो चलिए फटाफट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहला सवाल है कि बरक़ कलीसा की हैयत क्या है, यानी कि ये जो बरक़ कलीसा नाम का नज़्म है, कविता, ये किस टाइप का नज़्म है। तो ऑप्शन ए में है आज़ाद, बी में है पाबंद, सी में है ज़रीफ़ और डी में है तनकीदी। आप लोगों को बताना है कि ये नज़्म किस टाइप का नज़्म है। ठीक, तो बताइए इसका सही ऑप्शन क्या होगा। ऑप्शन नंबर सी, ज़रीफ़। ये जो बरक़ कलीसा नाम का नज़्म है ये क्या है, एक ज़रीफ़ाना नज़्म है। तो option number C is right answer. आगे बढ़ते हैं, फटाफट दूसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि नज़्म बरक़ कलीसा के खालिक का नाम बताइए, यानी कि ये जो कविता है बरक़ कलीसा, इस कविता, इस नज़्म के राइटर कौन है, लिखने वाले कौन हैं। तो फटाफट ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए में है अकबर इलाहाबादी, बी में है अली सरदार जाफरी, सी में है अमीक खनफी और डी में है ज़फ़र कमाली। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आप लोगों को मालूम होगा, अकबर इलाहाबादी जो है ना, अकबर इलाहाबादी द्वारा बरक़ कलीसा नाम का ये नज़्म लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं तीसरे सवाल की तरफ। तीसरा सवाल है कि अकबर किस पर्चे के नौ रत्नों में शुमार होते थे। ये मैं आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट समझते हुए बताई थी जब मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ा रही थी। तो, तो इसका आंसर आप लोगों को मालूम होगा ऑप्शन नंबर बी, अवध पंच। अकबर इलाहाबादी जो है ना, अवध पंच के नौ रत्नों में शुमार किए जाते हैं, शामिल किए जाते हैं। तो option number B is right answer. आगे बढ़ते हैं, चार नंबर सवाल है कि शायर को मिस कहाँ मिलती है। तो शायर को मिस जो है ना वो कलीसा में मिलती है, यानी कि चर्च में मिलती है। तो option number D is right answer. ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। देखिए अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो इन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे एकदम सही सही, और नहीं पढ़े हैं तो दिक्कत हो सकती है। तो इसीलिए अगर आप लोग नहीं पढ़े तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है, चले जाइए, class twelfth Urdu new session 2022-23 के नाम से प्लेलिस्ट सेव है, मेरे द्वारा ही पढ़ाया गया है ऑल चैप्टर, और वहाँ से जाकर आप लोग पढ़ सकते हैं। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि अकबर इलाहाबादी का पूरा नाम क्या है, इनका फुल नेम बताना है। ऑप्शन ए में है अकबर हुसैन, बी में है अकबर हसन, सी में है अकबर अली और डी में है अक-, अली अकबर। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, अकबर हुसैन इनका पूरा नाम है अकबर इलाहाबादी का। और ये इलाहाबाद में पैदा हुए थे, इसीलिए ये अकबर इलाहाबादी के नाम से मशहूर हो गए, लेकिन इनका, इनका पूरा नाम क्या था? अकबर हुसैन। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि अकबर इलाहाबादी की पैदाइश कहाँ हुई, ये कहाँ पैदा हुए थे? तो ऑप्शन ए में है समस्तीपुर, बी में है लाहौर, सी में है गाज़ीपुर और डी में है बारह। तो इसका सही जवाब आप लोगों को मालूम होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बारह में इनकी पैदाइश हुई थी। बारह ज़िला कहाँ? इलाहाबाद। हाँ, तो option number B, option number D is right answer. आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर सात कि अकबर इलाहाबादी कब पैदा हुए, यहाँ पर आप लोग को डेट बताना है। तो ऑप्शन ए में है बारह, इधर चला आएगा, बारह जून अठारह सौ छप्पन, बी में है पाँच सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे और सी में है एक अक्टूबर अठारह सौ पैंतालीस और डी में है इक्कीस जून, इधर आ जाएगा इक्कीस जुलाई, इक्कीस जुलाई उन्नीस सौ पैंसठ। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा? इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, एक अक्टूबर अठारह सौ पैंतालीस को अकबर इलाहाबादी की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं। आठ नंबर सवाल है कि अकबर के वालिद का नाम क्या था, इनके पिताजी का नाम बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए में है सैयद फ़ज़ल मोहम्मद और बी में है तफ़ज़्ज़ुल हुसैन, सी में है फ़ज़लदीन और डी में है फ़ज़ल हुसैन। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number B, option number B is right answer. आप लोगों को मालूम होगा तफ़ज़्ज़ुल हुसैन नाम है इनका। तो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर नाइन है कि अठारह सौ छप्पन में कितने बरस की उम्र में अकबर के वालिदीन का इंतकाल हुआ। यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि अठारह सौ छप्पन में कितने साल की उम्र के थे अकबर इलाहाबादी कि उनके वालिदीन यानी कि माता पिता का इंतकाल हो गया। तो इसका जवाब देखिए, ऑप्शन देखते हैं फटाफट। ऑप्शन ए में है चौदह, बी में है तेरह, सी में है बारह और डी में है ग्यारह। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी ग्यारह। ग्यारह साल की उम्र में जो है ना, जब ग्यारह साल के थे अकबर इलाहाबादी, एक मिनट रुक जाइए, जब अकबर इलाहाबादी ग्यारह साल के थे तब उनके वालिदीन यानी कि माता पिता का इंतकाल हो गया। तो इसीलिए option number D is right answer. आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर दस की, एक मिनट, हाँ, सवाल नंबर दस है कि हमले सरहद पे किया करते हैं गाज़ी बनकर, यह बात शायर ने किसके बारे में कहा है, ये आप लोगों को बताना है। तो ऑप्शन ए में है फ़ौजी के लिए, बी में है डॉक्टर के लिए, सी में है मुसलमानों के लिए और डी में है अवाम के लिए। तो अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो आप लोग को पता होगा, क्योंकि मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि ये बात जो है ना शायर बोले हैं मुसलमानों के लिए। तो option number C is right answer. ठीक है, हमले सरहद पर करते हैं गाज़ी बन, किया करते हैं गाज़ी बनकर, ये मुसलमान मुसलमानों के लिए बोला गया था। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर इलेवन की तरफ।
सवाल है कि दौलत व इज़्ज़त ईमान किसके कदमों पे शायर निसार करना चाहता है? तो ऑप्शन देखते हैं फटाफट। ऑप्शन ए में है मिस, बी में है फहमीदा, सी में है हमीदा और डी में है गरीब। तो इसका सही आंसर आप लोगों को मालूम होगा ऑप्शन नंबर ए, मिस के कदमों के ऊपर, मतलब मिस के कदमों पर शायर जो है ना अपना दौलत, इज़्ज़त व ईमान सब कुछ सब कुछ निसार कर देना चाहते हैं। ठीक, तो option number A is right answer. आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर ट्वेल्व है कि दिसंबर उन्नीस सौ तीन में अकबर इलाहाबादी किस ओहदे से रिटायर हुए थे, किस पोस्ट से वो सबकदोश हुए, रिटायर हुए, ये आप लोगों को बताना है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक, फटाफट आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर थर्टीन कि अकबर इलाहाबादी को कब खान बहादुर का खिताब, खान बहादुर के खिताब से नवाजा गया, आप लोगों को बताना है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ अंठानवे में जो है ना खान बहादुर का खिताब मिला था अकबर इलाहाबादी को। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर फोर्टीन कि अकबर इलाहाबादी के लड़के का नाम क्या था, उनके बेटे का क्या नाम था? तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ, उनके बेटे का नाम था Hashim. Option number B is right answer. आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर फिफ्टीन। सवाल नंबर फिफ्टीन है कि अकबर इलाहाबादी के एक मिनट, अकबर इलाहाबादी की बीवी का इंतकाल कब हुआ? तो ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए में है बारह जून उन्नीस सौ छियासी, बी में है पाँच सितंबर उन्नीस सौ उन्नीस, सी में है एक अक्टूबर उन्नीस सौ दस और डी में है इक्कीस जुलाई, डी में है इक्कीस जुलाई उन्नीस सौ पैंसठ। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर कितना? ऑप्शन नंबर सी, एक अक्टूबर उन्नीस सौ दस को अकबर इलाहाबादी की बीवी का इंतकाल हो गया था, उनकी मौत हो गई थी। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर सिक्सटीन कि उन्नीस सौ तेरह, हाँ उन्नीस सौ तेरह में कितने बरस की उम्र में अकबर इलाहाबादी के लड़के का इंतकाल हो गया? ऑप्शन ए में है चौदह, बी में है तेरह, सी में है बारह और डी में है ग्यारह। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तेरह साल की उम्र में अकबर आबाल अकबर इलाहाबादी के बेटे का इंतकाल हो गया था, उनके लड़के का इंतकाल हो गया था। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर सेवनटीन कि अकबर इलाहाबादी का इंतकाल कब हुआ, ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में है बारह जून उन्नीस सौ छियासी, बी में है नौ सितंबर उन्नीस सौ इक्कीस, सी में है एक अक्टूबर उन्नीस सौ दस और डी में है इक्कीस जुलाई उन्नीस सौ पैंसठ। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर कितना, ऑप्शन नंबर कितना आप लोग बताइए फटाफट। ऑप्शन नंबर सी, एक अक्टूबर उन्नीस सौ दस को अकबर इलाहाबादी की मौत हो गई। ठीक, आगे बढ़ते हैं फटाफट अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर एटीन है कि अकबर इलाहाबादी का बचपन ज़्यादातर कहाँ बीता? ऑप्शन ए में है दाऊद नगर, बी में है सौराम, सी में है ए एंड बी दोनों, यानी कि ये और ये, दाऊद नगर और सौराम दोनों, और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब होगा option number C, A and B दोनों।
आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 19 के शायर ने इस नज़्म में गुलशन फितरत की बहार, यहाँ पर बहर लिख गया है गलती से, बट कोई दिक्कत नहीं है, बहार किसे कहा है? तो शायर जो है ना गुलशन फितरत की बहार मिस को कहा है। तो option number A is right answer. आगे बढ़ते हैं, लास्ट सवाल है ये कि अकबर इलाहाबादी के दादा का नाम क्या था? तो उनके दादा का नाम यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ, उनके दादा का नाम था ऑप्शन नंबर ए सैयद फ़ज़ल मोहम्मद। तो option number A is right answer.
तो ये था चैप्टर नंबर 15 का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट किए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने में मजा आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और उसके बाद से आप लोग को चारों तरफ शेयर कर देना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो भूलना ही नहीं है। फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लीजिए। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।